Hey guys, welcome to our Tech Program Mind. तो आज की वीडियो हम देखने वाले हैं deloitte का कोडिंग क्वेश्चन जो पूछा गया था 12 फरवरी को NLA के एग्जाम में। तो आप सभी का एग्जाम ऑनगोइंग होगा deloitte का, एंड आप सभी को प्रैक्टिस करनी है कोडिंग के राउंड के लिए। तो मेरे पास स्क्रीनशॉट है क्वेश्चन का जो पूछा गया था एग्जाम में, जो हम देखने वाले हैं आज की वीडियो में। बट उससे पहले मैंने ऑलरेडी वीडियो पोस्ट करा हुआ है कोडिंग के क्वेश्चन के ऊपर, आप चेकआउट नहीं कर चेकआउट कर सकते हो। लाइक ये वाला वीडियो होने वाला है, इसको देखिएगा। ना आप देखते हैं कोडिंग क्वेश्चन। पहले आपसे वो एक्सप्लेन करने वाला हूँ स्टेप बाय स्टेप कि एक्चुअल में क्वेश्चन है क्या, then बात करते हैं कैसे कोड करना है एंड क्या स्टेप होने वाले कोडिंग करने के। तो मेरे पास एग्जैक्ट इमेज है क्वेश्चन की जो पूछा गया था। तो क्वेश्चन में लिखा हुआ like given an integer array A, मतलब कि आप सभी के पास एक एरे है जिसका नाम है ए। ये एरे है, हम एरे बना लेते हैं, ठीक है। Then उसका साइज दिया हुआ एन, जो एरे का साइज होगा वो एन होगा, तो मतलब इसका साइज हो गया, ये एन साइज है इसका। The next line लिखा हुआ है write a program to print the sum of even number present in the array. मतलब कि ये बोल रहा है कि एरे में कुछ नंबर है लाइक 2 3 4 5 इस तरीके से। अब जो एरे में नंबर होंगे, जो इवन नंबर है स्पेशली, लाइक इवन कौन सा है, लाइक 2 इवन नंबर है एंड 4 इवन नंबर है, तो इसका जो सम होगा 6 होगा, वो है प्रिंट कराना आउटपुट में। बस इसी के लिए हमें कोड करना है। काफ़ी ईजी कोड है एंड काफ़ी सिंपल कोड है। I hope कि आप सभी को एग्जाम्पल समझ में आ गया होगा। इन्होंने भी इनपुट दिया हुआ है, उसको भी एक बार देख लेते हैं। लाइक फर्स्ट लाइन में हमको इनपुट लेना है साइज ऑफ एरे जो कि एन होने वाला है। Then second line में इनपुट लेना है एरे में, तो इसके लिए हमें एरे बनाना पड़ेगा। इन्होंने मेंशन करा हुआ है जिसका साइज होगा एन, ये एरे होगा, इसका साइज हो गया एन। अब इन्होंने मेंशन भी करा हुआ सिंपल इनपुट में कि जो एरे का साइज होगा वो 3 होगा, मतलब साइज हो गया हमारा 3 इस तरीके से। एंड जो एरे में वैल्यू होगी वो 10, 47 एंड 30 होने वाली है। तो इस तरीके से लाइक 10 हो गया, ये 47 हो गया एंड ये 30 हो गया। तो ये हमारा एरे बन गया। अब हमारा जो मेन काम है वो इस एरे का होने वाला है। इस एरे में से हमें नंबर फाइंड करने हैं जो कि इवन होंगे। अब इवन नंबर कैसे फाइंड करेंगे, तो उसका फॉर्मूला होता है, लेट सपोज कोई नंबर है, ये एक्स नंबर है, इसका हम मॉडुलर लेंगे 2 से, एंड जिसका रिमाइंडर आएगा अगर वो 0 आता है तो वो एक इवन नंबर आएगा। अगर रिमाइंडर में कुछ बचता है लाइक 1 2 या 3 या 4 समथिंग, तो ऑब्वियसली वो ऑड नंबर होगा। बस ये हमारा फॉर्मूला होने वाला है जो एक्चुअल फॉर्मूला है। तो इसी तरीके से जो हमारे पास एरे है इसमें से 10 क्या है, ऑब्वियसली इवन नंबर है। Then उसके बाद 47 इवन नंबर है, नहीं 47 नहीं है, 30 इवन नंबर है क्योंकि 2 से डिवाइड हो रहा है, यस 30 इवन नंबर है। अब इसका जो सम आएगा, लाइक इसका जो सम करने के बाद जो आएगा 40 आएगा। बस हमको यही प्रिंट कराना है आउटपुट में 40, जो मेन चीज होने वाली है इसी के लिए कोड करने वाले हैं। I hope कि आपसे प्रोग्राम समझ में आ गया होगा, काफी ईजी होने वाला है। अब करते हैं कोड। तो ये हमारा कोड होने वाला है जो मैंने ऑलरेडी लिखा हुआ है टाइम सेव करने के लिए। एंड किसी को कोड चाहिए या इमेज चाहिए क्वेश्चन की, तो मैंने ऑलरेडी पोस्ट करा हुआ है अपनी वेबसाइट पर techprogrammind डॉट कॉम पर।
जो कि ये वाला पेज होने वाला है। अगर आपको किसी भी कंपनी का क्वेश्चन चाहिए techprogrammind डॉट कॉम पर जाइएगा, जाने के बाद एक ऑप्शन मिलेगा प्रीवियस क्वेश्चन वाला, उस पर क्लिक करना। क्लिक करने के बाद सारी कंपनी क्वेश्चन आपके सामने आने वाले, लाइक Deloitte के आपको मिल जाएंगे, टेक महिंद्रा के मिल जाएंगे, आईबीएम के मिल जाएंगे, जोहो के मिल जाएंगे, अमेजॉन के मिल जाएंगे। सारी कंपनी क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं, इनको चेकआउट करेगा, आपको आइडिया मिल जाएगा एग्जाम क्वेश्चन के बारे में। तो इस क्वेश्चन के लिए फर्स्ट वाला पोस्ट है, इस पर क्लिक करना। क्लिक करने के बाद आपको इमेज मिल जाएगी, ये क्वेश्चन की इमेज है एंड ये कोड होने वाला है, इसको चेकआउट कर सकते हो अगर किसी को चाहिए तो। ना आप देखते हैं कोड को कि मैंने लिखा क्या एक्चुअल में। तो मैंने जावा का यूज़ करा हुआ है कोड करने के लिए। फर्स्ट लाइन में मैंने इंपोर्ट करा हुआ है स्कैनर को, ताकि मैं स्कैनर यूज़ कर पाऊँ एंड यूजर से इनपुट ले पाऊँ। Then उसके बाद मेन क्लास बनाया हुआ है, जो ऑब्वियसली बनाना पड़ेगा कोड एग्जीक्यूट करने के लिए। एंड ये मेन क्लास का मेथड है, इसके बिना कोड एग्जीक्यूट नहीं होगा। Then next scanner, ताकि मैं इनपुट ले पाऊँ यूजर से। Then next हमारी रिक्वायरमेंट थी क्वेश्चन में कि हमें यूजर से साइज लेना था एरे का, तो इससे हमने साइज लिया है एरे का। Then next थी कि हमें एरे का साइज डिफाइन करना था, तो ये मैंने पहले एरे बनाया हुआ है। एरे बनाने के बाद मैंने साइज भी दिया हुआ है इसमें। द नेक्स्ट मेन थिंग, मैंने एक वेरिएबल लिया हुआ है int sum is equal to zero. इसका हम यूज करेंगे जो भी हमारा इवन नंबर होगा उसका सम स्टोर करने में। एंड मैंने इसको इनिशियलाइज भी करा हुआ है जीरो से। द नेक्स्ट लाइन है फॉर लूप, मैंने फॉर लूप का यूज करा हुआ है ताकि मैं यूजर से एरे में इनपुट ले पाऊँ। जितना भी साइज होगा एरे का उतना ही हमको फॉर लूप चलाना है, तो इसलिए मैं साइज का यूज करा हुआ है। एंड फॉर लूप के अंदर मैं एरे में वैल्यू ले रहा हूँ, जो कि ये फॉर्मेट होने वाला है। अब जो मेन चीज़ होने वाली हमारी पूरे कोड की एक तरीके से जान कह सकते हो, वो स्टार्ट होने वाली फोर्टीन नंबर लाइन से। अब हमको ये फाइंड आउट करना है कि जो एरे हमने लिया हुआ है, जो हमने यूजर से यहाँ पे इनपुट लिया था लाइन नंबर इलेवन में, तो इसमें से कौन सा नंबर हमारा ऑड है एंड कौन सा इवन होगा। लेट सपोज यहाँ पर टेन है, फोर्टी सेवन है एंड थर्टी है, तो इसमें से कौन सा नंबर हमारा इवन है, कौन सा नंबर ऑड है, वो कैसे आइडेंटिफाई करेंगे। तो उसके लिए हमने फॉर लूप यूज़ करा हुआ है। पहले हमने फॉर लूप यूज़ करा हुआ है ताकि जितना भी एरे का साइज होगा उतना ही हमको फॉर लूप चलाना है एंड वन बाई वन सभी इंडेक्स पे जाना है। लाइक ये जीरो इंडेक्स है, ये वन इंडेक्स है, टू इंडेक्स है, तो इसके लिए हमने ए आर आई यूज़ करा हुआ है। इससे क्या होगा, ये ए आर एरे है, इसके जो आई इंडेक्स पे आई स्टार्टिंग में क्या होने वाला है, जीरो होगा, तो जीरो पर टेन होगा, तो टेन का मॉडुलर लेंगे। मॉडुलर लेने के बाद ऑब्वियसली जीरो आएगा, इसका मतलब है कि इवन नंबर है। इवन नंबर होगा तो हमने उसको स्टोर करा हुआ है सम में, यहाँ हम उसको स्टोर कर रहे हैं। स्टार्टिंग में सम की वैल्यू जीरो होगी, तो जीरो प्लस फर्स्ट पोजीशन पे क्या होने वाला है, टेन है, प्लस टेन लिखा हुआ, आउटपुट जो हमारा आएगा टेन आएगा ऑब्वियसली, वो टेन असाइन हो जाएगा सम के अंदर। एंड अगेन ये फॉर लूप एग्जीक्यूट करेगा एंड अगेन चेक करेगा इंडेक्स वन पर कि क्या वैल्यू इवन है ऑड है। अगर इवन होगी तो यहाँ ऐड करेगा, अदरवाइज स्किप कर देगा। एंड ये फॉर लूप थ्री टाइम चलेगा क्योंकि एरे का साइज थ्री होने वाला है। तो एट द एंड हमको आउटपुट क्या मिलने वाला है, टेन प्लस थर्टी एंड आउटपुट में आने वाला है फोर्टी। तो ये हमारा आउटपुट होने वाला जो प्रिंट होगा। तो अब ट्राई करते हैं, कोड को एग्जीक्यूट करते हैं। अब मैं पहले इनपुट में साइज देने वाला हूँ। साइज में मैंने थ्री दिया एंड मैं वही इनपुट यूज़ कर रहा हूँ जो एक्चुअल इमेज में दिया हुआ है। साइज देने के बाद अब हमको एरे में वैल्यू डालनी है।
तो एरे में वैल्यू थी लाइक टेन थी, देन फोर्टी सेवन थी, देन उसके बाद थर्टी थी। अब जो हमारा आउटपुट आने वाला है वो फोर्टी आएगा, क्योंकि जो इवन नंबर है एरे में उसका सम प्रिंट हो गया जो फोर्टी होने वाला है। तो ये हमारा कोड है क्वेश्चन का, काफ़ी ईजी क्वेश्चन है एंड काफ़ी ईजी कोड है, चेकआउट कर सकते हो। एंड कोई डाउट है कोडिंग में अभी भी मुझसे पूछ सकते हो, कमेंट सेक्शन में आपकी हेल्प कर दूंगा। तो आई होप कि आप सभी को समझ में आ गया होगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद है लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and good bye.